हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि हमने पिछले लेक्चर तक में औरंगज़ेब की कहानी कवर कर ली थी, तो आज हम लोग उससे आगे थोड़ा बढ़ते हैं, ठीक है, और देखते हैं उससे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स रिगार्डिंग और क्या हमारे बन सकते हैं, ठीक है। तो और आप लोग के लिए खुशखबरी भी है कि जेपीएससी का एग्ज़ाम डेट तो आ गया होगा और मैं अपनी तरफ से पूरा कंफर्म हूँ कि अब वो जो डेट दिया उन्होंने ना बाईस तेईस चौबीस का, उस डेट पे हो के रहेगी, ठीक है। तो बिल्कुल भी ढीले में मत लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये होने वाला है, क्योंकि लास्ट टाइम भी एक सप्ताह से पिछले पीछे ही हुआ था प्री का। और आजकल जो पेपर में सारे कुछ छप रहा है ना कि पूरा जितना भी सर्टिफिकेट्स, कास्ट सर्टिफिकेट ये सब पेंडिंग है, सारे के सारे आप क्लियर करवा दो। तो ये हेमंत सोरेन जी का ऑर्डर आ चुका है और मैं तो पूरी तरह से श्योर हूँ कि ये होने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं उसके बाद का इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। तो जब हाँ हम लोगों ने कहा 1773 का रेगुलेटरी एक्ट तक देख लिया था, फिर वहाँ से बीच बीच में कुछ होता है कि तुम्हारा ब्रिटिश का पार्लियामेंट से ऑर्डर उर्डर आता है कि वो ईस्ट India कंपनी पे कंट्रोल चाहती है वो, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा वो लोग लूट रहे थे, वो लोग मतलब कंपनी के कंपनी पे कंट्रोल ही नहीं था उनका कुछ, ठीक है। तो वो लोग रेगुलेटरी एक्ट लाते हैं जिसमें बहुत सारे चार्टर उर्टर रहते हैं, ठीक है, मतलब चार्टर मतलब रूल्स की लिस्ट होती है, ठीक है। तो आगे इस और इम्पोर्टेंट पॉइंट हम लोग देखेंगे कि 1857 का revolt, ठीक है। तो 1857 का revolt कितना सक्सेस था नहीं था, ये तो हम लोग आगे चल के बात करेंगे। तो पहले इस देख लेते हैं कि ये हुआ था आपका lord canning के टाइम पे, ठीक है, lord canning के टाइम पे हुआ था। अब इनके रीजंस देखते हैं, ठीक है, इनके रीजंस देखते हैं कि क्यों हुआ था, ठीक है। तो इनके रीजंस ये थे कि आप लोग देख सकते हो, एक तो किसान बहुत परेशान थे उस समय, ठीक है, जैसे कि आजकल भी न्यूज़ में किसान परेशान ही है, चल रहा है, देखो अब कब होता है, ठीक है। तो उस समय किसान बहुत परेशान थे, और परेशान इसलिए थे क्योंकि उनसे अब ज़्यादा लगान वसूला जा रहा था अंग्रेज़ों के द्वारा। तो ऐसा ये किसका असर था ना, ज़्यादा लगान वो लोग अब कैसे वसूलने लगे थे कि याद करो कि शाह आलम टू से उन्होंने diwani rights ले ली थी, ठीक है, शाह आलम टू से उन्होंने diwani rights ले ली थी। दूसरा कारण हम लोग देखते हैं कि सैड ट्राइब्स, मतलब जो ट्राइबल पीपल्स थे ना, वो भी काफ़ी दुखी थे। वो दुखी इसलिए थे, मतलब जो लोग थोड़े पिछड़े वर्ग के जनजाति लोग हैं, वो लोग जंगल में रहते थे मेनली, ठीक है। तो वो लोग सैड इसीलिए थे क्योंकि जंगल की भी कटाई अब तेज़ी से होने लगी थी, ठीक है। तो वो लोग इस कारणवश से दुख थे और वो लोग कह रहे थे कि उनका जो रहने का एरिया है वो कम होते जा रहा था, उनकी प्राइवेसी घट रही है, ठीक है। और आम आदमी तो नाराज़ था ही, ऊपर से ऊपर देखो कंपनी के वर्कर्स भी नाराज़ थे। कंपनी के वर्कर्स क्यों नाराज़ थे ना, उनके पास टैलेंट होने के बावजूद भी उन्हें ऑफिसर्स का पोस्ट नहीं मिलता था। ऐसा क्यों, ठीक है, क्यों नहीं मिल पाता था भाई? वो लोग, उनके पास टैलेंट है फिर भी नहीं मिल पाता था। ऐसा इसलिए क्योंकि पहला तो देखो आपने diwani rights वो ले लिया था शाह आलम टू से, वो तो हो गया आपका लगान वसूलने लगे। अब दूसरा हो गया कि तुम्हारा जो नवाब था निजाम, निजाम निजाम से इन्होंने तुम्हारा criminal rights भी ले लिए थे, ठीक है। निजाम से इन्होंने क्या ले लिए थे, criminal rights. तो criminal rights के तहत क्या होता था कि criminal rights के तहत ये होता था कि आप अंग्रेज़ों के परमिशन के बिना किसी को अरेस्ट नहीं कर सकते और ना ही किसी को अपॉइंट कर सकते हैं, ठीक है। तो मार्क करो कि अंग्रेज़ों के परमिशन के बिना आप किसी को अपॉइंट नहीं कर सकते, ठीक है। तो यही कारण था कि उन्हें ऑफिसर्स की पोस्ट नहीं मिलती थी, क्योंकि अल्टीमेटली परमिशन कौन देगा, ब्रिटिशर देंगे, अंग्रेज़ देंगे, और वो लोग देते नहीं थे, ठीक है। तो इससे क्या था कि गुस्सा फूटते जा रहा था, ठीक है। और एक बड़ा कारण हो गया तुम्हारा Mangal Pandey जी। Mangal Pandey जी को तो आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है, इन पे मूवी भी आई हुई है, ठीक है। इन्होंने ये उनके सेना में ही थे ब्रिटिश वाले में, तो इन्हें जब जब इन्होंने खुलासा किया चर्बी वाले कारतूस का कि दांत से जो चर्बी वाले का, का पहले मतलब ऐसा होता था कि कारतूस जो है वो दांत से छील के लगाते थे उस पर, उसके बाद फायर करते थे, ठीक है। तो उस पर पता चला कि इस पर चर्बी का यूज़ होता है, ठीक है। तो और वो लोग तो मैक्सिमम थे ब्राह्मण, ठीक है, तो उनके धर्म के अगेंस्ट था। तो ये जब सामने आई तो काफ़ी काफ़ी कुछ हंगामा हुआ, ठीक है। तो ये एक बड़ा कारण था। और एक Barrackpore Revolt भी हुआ था उस टाइम पे 1824 में। ये किसके अगेंस्ट हुआ था ना, तो आपका corruption से लोग है ना तंग आ गए थे, बहुत ज़्यादा corruption हो गया था। तो इसके अगेंस्ट वो लोग क्या कर दिए थे, थोड़ा सा आंदोलन कर दिए थे, ठीक है। और होना भी चाहिए corruption के अगेंस्ट आंदोलन, ना कि चुपचाप बैठे रहे, ठीक है। तो ऐसे देखा जाए तो ये लोग कहते हैं कि ये आपका जो अठारह सौ सत्तावन का revolt था 1857 का, ये कहते हैं कि ये एक फेलियर था, मतलब शॉर्ट टर्म फेलियर था। शॉर्ट टर्म फेलियर इसलिए बोलते हैं क्योंकि आगे जाके इसका बहुत बड़ा इफेक्ट दिखा था, ठीक है। राष्ट्रवाद, नेशनलिज्म, ये सब जन्मना यहीं से शुरू हो गया था, ठीक है। तो फेलियर होने का रीजंस भी था कि इनके लीडर्स लीडर्स मतलब उतने कुछ मतलब अच्छे नहीं थे, मतलब स्ट्रांग नहीं थे। जैसे बहादुर शाह जफ़र को बनाया गया था लीडर्स जो है, बहादुर शाह जफ़र को बनाया गया था लीड करने के लिए, जो कि हार गया था और उसे फिर रंगून भेज दिया गया था। ऊपर से इनके पास प्लानिंग नहीं थी और साधन की तो कमी थी ही थी, ठीक है। तो ये सारे मेनली कारण थे हमारे फेलियर्स का। लेकिन आगे चल के आपको दिखेगा कि इसका असर जो है ना, अब मतलब नेशनलिज्म, पेट्रोटिज्म जो है पनपना शुरू हो गया था, ठीक है। तो इसी बीच क्या होता है कि इस revolt से जो है ना ब्रिटिशर्स लोग थोड़ा हैरान थे। तो और इस बीच क्या होता है कि britain की जो महारानी है उनकी घोषणा आ जाती है। घोषणा आती है कि अब जितने भी राजा हैं उनके इंटरनल मैटर में जो है ना अंग्रेज कोई आ, आ, दखल नहीं देगा, ठीक है, और कोई भी मतलब लड़ाई नहीं होगी, ठीक है। लेकिन ये सब का पालन होता नहीं है, ठीक है। तो खैर उन्होंने महारानी ने घोषणा तो की थी, लेकिन आके देख थोड़ी रही थी वो कि अंग्रेज यहाँ क्या कर रहे, तो इनका कुछ पालन नहीं हुआ, ठीक है। तो आगे चलते हैं, इसमें 1857 में एक इम्पोर्टेंट पॉइंट आएगा कि 1857 में A O Hume ने आपकी कांग्रेस की स्थापना की थी, ठीक है, कांग्रेस की स्थापना की थी। और Lala Lajpat Rai ने इस कांग्रेस को क्या कहा था, सेफ्टी वाल्व कहा था, ठीक है। तो मैं आपसे सेफ्टी वाल्व का कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करूंगा अभी, जस्ट पहले एक इस पॉइंट को देख लेते हैं कि कांग्रेस की स्थापना किसने की थी, A O Hume ने 1885 में। तो अगर आपसे पूछे तो आप बता देना। और सपोर्ट किनका था भाई इनके पास, इनके पास सपोर्ट था Lord Duffing की, ठीक है, Lord Duffing की सपोर्ट थी। तो देखो एक गैप हो गया आपका 1857 और 1885 के बीच में, ठीक है। तो इस समय Lord Duffing थे आपके यहाँ पे गवर्नर, ठीक है। तो Lord Duffing का सपोर्ट था, तो Lord Duffing ने क्या किया, ये जो गैप था, ठीक है, Lord Duffing ने आपका यहाँ पे मंगाया 1857 का रिपोर्ट कार्ड, ठीक है, 1857 का रिपोर्ट मंगाया। और उन्होंने जब कंपेयर किया तो देखा कि लोगों में प्रेजेंट, प्रेजेंट लोगों में 1857 से ज़्यादा गुस्सा है, ठीक है। तो इसने क्या किया कि कांग्रेस बनवा दिया, ठीक है, कांग्रेस बनवा दिया। आगे पता चलेगा कि कांग्रेस बनवा दिया तो क्या हुआ। और Lala Lajpat Rai जी ने इसे सेफ्टी वाल्व कहा, ठीक है। तो सेफ्टी वाल्व किस लिए कहा, क्योंकि इसने बनाया सिर्फ इसलिए क्योंकि देखो कि जब भी अगर कोई किसी को दिक्कत हो या फिर जैसे प्रॉब्लम हो, ठीक है, या फिर चाहे हंगामा हो, तो वो लोग अपनी दिक्कत को लेके डायरेक्ट अंग्रेज के पास ना जाएं, ठीक है। वो लोग जाएंगे तुम्हारा कांग्रेस के रिप्रेजेंटेटिव मेंबर्स के पास, ठीक है, और उनको शिकायत करेंगे। अब देखो बीच में ये मीडिएटर का काम कर रहा है, ठीक है। तो फिर अब वो कांग्रेस बोलेंगे ठीक है हम लोग ब्रिटिशर्स लोग से, अंग्रेज लोग से बात कर लेते हैं, वो लोग आपका समाधान कर देंगे। बाकी बीच में होता होता कुछ नहीं था, बस नेता लोग दिखावा करते थे, ठीक है। तो यही कारण था उसका कांग्रेस का गठन करने का, ठीक है। तो लेकिन इससे एक पॉजिटिविटी क्या आई थी, इसीलिए Lala Lajpat Rai ने इसे सेफ्टी वाल्व कहा था कि हम लोग थोड़ा बच जाएं लोगों से, ठीक है। मीडिएटर का काम कर दे रहा था कांग्रेस का नेता लोग, चमचागिरी, ठीक है। तो इसको अब देखो तुम्हारा पॉजिटिविटी इससे क्या निकली थी कि पॉजिटिविटी इससे ये निकली थी कि इसमें नेशनलिज्म को ग्रोथ दे दिया, ठीक है, बढ़ावा दे दिया कि हाँ भाई आ, चलो हमारा दिक्कत है तो हम लोग उनके पास जा सकते हैं। मतलब कि अब जैसे किन्हीं को दिक्कत आ रही थी तो वो लोग जा रहे थे, आवाज़ उठा रहे थे, ठीक है। लेकिन पहले इतनी कोशिश नहीं, हिम्मत नहीं थी। तो अब देखो एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कि अठारह सौ पाँच एटीन एटी फाइव से लेके 1905 तक इसे Liberal congress कहा गया। Liberal congress इसलिए कहा गया क्योंकि उस समय तक ये लोग है ना पूरे के पूरे अंग्रेज के वश में थे। इन लोगों का काम था सिर्फ अंग्रेज़ों के सामने हाथ जोड़ना और एप्लीकेशन लिखना, बाकी काम हो ना हो ये इनका कुछ नहीं कर सकते थे, ठीक है। लेकिन ये उस समय का जो कांग्रेस है ना, अभी के कांग्रेस से अलग है, ठीक है। अभी का कांग्रेस का गठन तुम्हारा क्या था, Indira Gandhi ने, ठीक है। अब वो उस समय का A O Hume वाला कांग्रेस अलग है, ठीक है। अब देखो जाहिर सी बात है, Bengal जब तुम्हारा आ, Bengal में ही जब उधर ही तुम्हारा ईस्ट India कंपनी जब सेटअप हुआ था और वही तुम्हारा उस टाइम पे कैपिटल था, तो जाहिर है वहाँ पे थोड़ा बहुत माहौल अच्छा होगा, ठीक है। तो वहाँ पे लिटरेसी जो है ना तुम्हारा बढ़ने लगी थी, मतलब लोग वहाँ के पढ़ने लगे थे। तो अब ब्रिटिशर्स को लगा ना कि लोग समझदार हो रहे हैं, अब लगेगा ही। अब वहाँ के लोग न्यूज़पेपर भी लिखने लगे थे, तो जागरूक भी हो रहे थे, तो लोग थोड़ा डर गया और वो लोग बोला ना ना ऐसे काम नहीं चलेगा, अब हमको है ना फूट डाल के राज करना पड़ेगा। तो यहीं से फूट डालो और राज करो वाला कॉन्सेप्ट आया इसका। तो इसने क्या किया कि 1905 में Bengal Division हो गया, ठीक है। अब Bengal Division 1905 में होता है तो इसको क्या बोलते हैं, ये किस लिए हुआ, देखो 1906 में क्या किया, 1906 में अलग से ही Muslium league बना दिया। किसके साथ मिलकर, सलीमुल्लाह और आगा खान के साथ मिलकर ये Muslium league बना दिया। तो Muslium league बना दिया तो इसमें क्या था कि अब धर्म के आधार पर ही तोड़ने का कोशिश कर रहा था, ठीक है। तब हिंदू वाला देख के बोले नहीं हम लोग अपना अलग लीग बनाएंगे, हम लोग अपना संगठन बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखो अब थोड़ा बड़ा टूटना चालू हो रहा है, ठीक है। तो अब इसी बीच बात करें कांग्रेस की स्थिति की, तो 1907 से 15 तक अब ये वाला कांग्रेस ना एकदम लुड़बुड़ा गया था, इसका हालत कुछ अब खराब था, ठीक है। तो अब इसका बातें नहीं करते हैं। उसके बाद 1915 में आता है तुम्हारा ये महात्मा गांधी जी आ जाते हैं 1915 में रिपब्लिक साउथ अफ्रीका से, ठीक है। तो आगे उनका डिस्कशन करेंगे। तो 1909 में इस बीच जो है 1907 से 1909 में ये Monte mirlo act लाता है। ये सब देखो क्या क्या लोग कर रहे हैं, कैसे फूट डाल रहा है, ठीक है। 1909 में Monte mirlo act लाता है, जिसके तहत मुस्लिम लोग को सेपरेट इलेक्टोरल दे देता है। सेपरेट इलेक्टोरल का मतलब है कि जहाँ मुस्लिम की पॉपुलेशन ज़्यादा है वहाँ सिर्फ मुस्लिम ही चुनाव में खड़ा हो सकता है, और मुस्लिम का जो मेजोरिटी एरिया है वहाँ तो हिंदू लोग वोटे नहीं दे सकता है, ठीक है। ये सब पूरा पॉइजन वाला काम कर दिया था वो लोग। तो बाकी आपका कांग्रेस का कॉन्फ्रेंस भी हुआ था, चार कॉन्फ्रेंस हुआ था, ये आप लोग गूगल करके देख लीजिएगा कि कहाँ हुआ था और उनके चेयरपर्सन कौन थे, ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा। अब 1914 से 1919 के बीच में आपका फर्स्ट वर्ल्ड वार होता है, जिसमें गांधी गांधी जी जो है आपको अंग्रेज को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, अंग्रेज को सपोर्ट करते हैं। पहले बताया कि 1915 में आपका आ गए थे ये साउथ अफ्रीका से। अब अंग्रेज आपका जीत तो गया, लेकिन अंग्रेज को जो है ना बहुत परेशान किया था, टर्की ने बहुत परेशान किया था। तो अंग्रेज बोलता है कि नहीं वहाँ का खलीफा से हम बदला लेंगे, वहाँ का जो हेड है और खलीफा बोलता था कि बोला नहीं वहाँ का खलीफा से हम बदला लेंगे, ठीक है। तो उसी बीच India में क्या हो गया था, खिलाफत मूवमेंट हो गया था। तो खिलाफत मूवमेंट काहे हुआ था कि आपका गांधी जी ने शुरू करवाया था कि मुस्लिम लोग का सपोर्ट चाहिए India में, मुस्लिम लोग का सपोर्ट के लिए ये लोग खिलाफत मूवमेंट किया ही था कि तुम्हारा जो टर्की में उन लोग के अगेंस्ट जो लोग अटैक करने वाला था ना, मुस्लिम के अगेंस्ट, टर्की में जो अटैक करने वाला था उसके अगेंस्ट किया था कि नहीं वहाँ मत करो। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर देखो ब्रिटिश तो पहले India में ही राज करते थे, ठीक है। अब जितने सैनिक वैनिक है उसमें तो बहुत सारे इंडियन भी थे, अब वहाँ अटैक करवाएगा तो इन लोग को भेजेगा। अब कहीं आगे चल के मान लो ब्रिटिश नहीं रहा तो वहाँ के मुस्लिम लोग क्या करेंगे, यहाँ के हिंदू लोग को तंगी करेंगे, ठीक है। तो ऐसा कुछ था, इसीलिए सोचा कि नहीं हमको उन लोग का भी सपोर्ट, गांधी जी बोले कि हम लोग वहाँ अगर रुकवा देते हैं उनके अगेंस्ट, ठीक है, उनके अगेंस्ट अटैक अगर रुकवा देते हैं तो India में हमको मुस्लिम का सपोर्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो यही सोचे थे गांधी जी, ठीक है। अभी इसी बीच India में क्या ले आता है अंग्रेज लोग, Rowlett act ले आता है, ठीक है। Rowlett act ले आता है मतलब कि इसमें नो दलील नो वकील नो अपील, ठीक है, मतलब आपकी कोई दलील नहीं सुनी जाएगी, या आप कोई वकील नहीं कर सकते, आपकी अपील तो दूर की बात है, ठीक है। तो इसमें आपको बिना पूछे समझे उठा के ले जाता था, ठीक है। तो ये सारे थे इम्पोर्टेंट पॉइंट। इसके बाद आपका जो है ना सीन जो आता है आपका, वो आपका गवर्नर सबका आता है, कौन-कौन गवर्नर बने थे इस बीच 1947 तक, आज़ादी से आज़ादी तक, ठीक है। इसके बाद और भी इस बीच इस और भी मूवमेंट हुए थे, गांधी जी वाले सत्याग्रह मूवमेंट, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, वो सब भी मैं आगे डिस्कस कर दूंगा। लेकिन जो जितने गवर्नर्स वाले थे ना, जैसे Lord Curzon, Lord Duffing, Lord Chelmsford, ये सब, ये सब आप देख लेना थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, अगर सही इंपॉर्टेंट लगे या फिर क्वेश्चंस जहाँ अगर कहीं पूछे हैं तो वो सारे क्वेश्चंस लगा लेना इनसे रिलेटेड, ठीक है। तो आगे चलो और भी मूवमेंट के बारे में बात करेंगे हम लोग इस बीच जो होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियोस में। Till then take care and bye bye, thank you.